हेलो गाइस गाइस आज हम आपको एक ऐसा micro niche blog बताने जा रहे हैं जिस micro niche blog पे आप दो तरीके से अर्निंग कर सकते हो। पहला तो जनरली सबको मालूम है कि गूगल एडसेंस, एंड दूसरा जो सोर्स है वो सोर्स एक ऐसा सोर्स है जहां पर आपको कोई भी मतलब ये कह लो कि वो आपका ही खुद का प्रोडक्ट होगा, आप अपने हिसाब से उसका प्राइस रखोगे और उसके बाद जब उसमें सेलिंग आएगी या फिर जब उसकी सेल होगी तो उसका जो आपको पैसा मिलेगा वो भी आप पूरा ही पूरा रखोगे। आपको किसी को ना कमीशन देना है और ना ही किसी तरह का कोई टैक्स देना है। ओके, तो ऐसी micro niche blog topic को जान लो, उसके बाद इस पे काम करो और जब फ्यूचर में आपका ब्लॉग रैंक हो जाएगा तो आप गूगल एडसेंस से तो अर्निंग करना ही करना, साथ में अपने जो प्रोडक्ट हैं उसे भी बनाकर यहाँ पर सेल करवाना। ओके, तो चलिए जानते हैं कौन सा ये micro niche blog topic है जहाँ पर आप double source of income generate कर सकते हो। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बार मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि जनरली मैंने देखा है कि 70 टू 80% लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। ओके, क्योंकि इसका भी एक पैनल होता है, वहाँ पता चल जाता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करो। और आज का लाइक ये मैं रख रहा हूँ वीडियो का, तो जिस हिसाब से मेरे व्यूज़ आते हैं उस हिसाब से 10 लाइक तो बनते ही हैं। तो इस वीडियो पे मुझे 10 लाइक चाहिए, तब मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पे एक ऐसा कंटेंट लेकर आऊँगा जो आप लोगों के लिए सबसे यूनिक और सबसे बेस्ट होगा। ओके, तो चलिए जानते हैं अपने ब्लॉग टॉपिक को, और जो चीज़ बताया हूँ वो चीज़ ज़रूर याद रखना। ओके, तो मेरा जो ब्लॉग टॉपिक है वो है नोट्स। अब आपको मालूम होगा कि इंडिया में कई तरीके के एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो हाई स्कूल हो, चाहे वो इंटर हो, चाहे वो किसी तरीके का गवर्नमेंट जॉब एग्ज़ाम हो, या फिर कोई तरीके का कंपटीशन एग्ज़ाम हो, या फिर किसी भी तरह का सिलेक्शन प्रोसेस वाले एग्ज़ाम हो, हर तरीके के एग्ज़ाम होते हैं। ओके, और सभी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए क्या होता है कि कई सारी मार्केट में बुक्स अवेलेबल होती हैं, कई सारे नोट्स अवेलेबल होते हैं, कई सारे ऐसे ये कह लो कि एक शीट होती हैं जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो ये सभी टाइप की चीज़ें मिलती हैं जो कंपटीशन या फिर ये कह लो जो यू जो बंदे पेपर दे रहे होते हैं वो लोग इसे बाय करते हैं और इससे स्टडी करके अपना एग्ज़ाम देते हैं। लेकिन अभी तक क्या था कि आप लोगों को मार्केट में जाकर बुक शॉप पे ये सब चीज़ें फाइंड करनी पड़ती थी, लेकिन अब जब से सब चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं तब से लोगों को अगर आप ऑनलाइन कोई चीज़ दिखाते हो तो वो लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन ही बाय कर लेते हैं। अगर आप किसी स्टूडेंट को जो कि मान लो आईआईटी की तैयारी कर रहा है और उसे आप आईआईटी की कोई नोट्स, किसी सब्जेक्ट पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट, एक ऐसा सब्जेक्ट जो सबसे हार्ड सब्जेक्ट है आईआईटी का और जिसके मार्क्स भी सबसे ज़्यादा है, मतलब जिसके क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं, तो उसके नोट्स अगर उसके सामने दिखाओगे तो वो बंदा क्या करेगा, आपके नोट्स को, आपकी जो ई बुक है उसे बाय कर लेगा। ओके, तो वही आपको क्या करना है, उन्हीं नोट्स पे साइट बनानी है। आप लोगों को जनरली यहाँ पर क्वेश्चन देख लेने हैं कि कौन-कौन से नोट्स, मतलब यहाँ पर कीवर्ड्स देख लेने हैं कि कौन-कौन से नोट्स पे हम बना सकते हैं। अब जैसे KTU, तो ये एक यूनिवर्सिटी नेम है, VTU, तो इन दोनों को आप इग्नोर करो, इन दोनों पे भी बना सकते हो, इनके अंदर आपको डीपली जाना पड़ेगा। उसके बाद आप सबसे ईजी क्या रहेगा, जैसे क्लास टेंथ साइंस नोट, ठीक है, विजन I S notes, ठीक है, क्लास नाइन्थ साइंस नोट, ठीक है, लाइफ प्रोसेस क्लास नोट, ठीक है, देखो नेस, वो देखो nationalism in India class tenth note, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट भी बता रहे लोग, क्योंकि जो लोग जो स्टूडेंट हैं जो स्टडी कर रहे हैं वो लोग क्या करते हैं, सब्जेक्ट के साथ ही अपना टॉपिक सर्च करते हैं। देखो क्लास इलेवन केमिस्ट्री नोट, अब आपको मालूम होगा कि केमिस्ट्री में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, ठीक है। क्लास इलेवन फिजिक्स नोट, आपको मालूम होगा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ इलेवन और ट्वेल्व की बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, तो उसके कुछ नोट्स आते हैं जिसमें फॉर्मूला या फिर कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, या फिर ये कह लो कुछ ऐसे जैसे केमिस्ट्री का है तो उसमें कई रिएक्शंस होंगी, कई जो पूरी पीरियोडिक टेबल में जितनी भी फैमिलीज होती हैं उनके बारे में जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं जो कि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो उनके नोट्स कुछ लोग होते हैं जो लोग ऑनलाइन बाय करते हैं क्योंकि उनको अपने पेपर में कुछ अच्छा करना होता है। तो आप लोगों को टारगेट करके, जैसे आपने क्लास इलेवेंथ के ऊपर एक कैटेगरी बना ली, अब उस कैटेगरी के अंदर आप लोगों ने क्लास इलेवन के जितने भी सब्जेक्ट हैं, हिंदी, इंग्लिश, केमिस्ट्री, मैथ, ठीक है, बायो भी होती है जो लोग बायो नहीं लेते हैं, तो उनके सारे नोट्स बनाए, पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर नोट्स बनाए। जैसे केमिस्ट्री नोट है तो केमिस्ट्री नोट्स में आप लोग क्या करो, केमिस्ट्री के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनके नोट्स बनाओ। ऐसे यहाँ पर सारे क्लास, क्लास इलेवन, ट्वेल्थ, नाइन, टेंथ, ट्वेल्थ, ठीक है, उसके बाद जो बड़े-बड़े गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं उनके और भी जितनी चीज़ें उनके ऊपर आप टॉपिक बना सकते हो। और सबसे ज़्यादा आप यहाँ पर ये देखो कि यहाँ पर सर्च वॉल्यूम कितना ज़्यादा है, किसी भी कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम कम नहीं है, अच्छा है, साथ में उनका इंटेंट भी बहुत अच्छा है और सीपीसी भी बहुत अच्छी है। तो इसका मतलब आप यहाँ से काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हो। और मैं अगर इस कीवर्ड की वो ओपन करके दिखाऊं कि इसके अंदर आपको कितनी प्रॉब्लम होगी, या फिर ये कह दूं कि इसके कीवर्ड पे कौन-कौन सी साइट रैंक हो रही हैं, आपके कॉम्पिटिटर का एनालिसिस आपको मैं बता दूं, तो आप अभी रुको। तो जैसे कि ये कीवर्ड है क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री नोट, अब केमिस्ट्री क्लास इलेवन का सब्जेक्ट है और बहुत हार्ड सब्जेक्ट है, ओके। तो इस पर मैंने जैसे आपको बताया कि वॉल्यूम, सीपीसी और क्लिक इंटेंट ये सब ठीक है। अब हमें क्या करना है, अपने कॉम्पिटिटर को पता करना है, ठीक है। तो अल्टरनेटिव कीवर्ड और भी मिल जाएंगे मुझे, अगर मैं एक टॉपिक लिखूंगा तो उसके अंदर ही अल्टरनेटिव कीवर्ड को टारगेट कर सकता हूँ, ठीक है। अब हम नीचे आएंगे, तो यहाँ पर हमने देखा कि जैसे कि लर्न सीबीएसई रैंक कर रही है, चलो ये बहुत हाई डी की साइट है लेकिन रैंक कर रही है, वेदांतु रैंक कर रहा है, बायजूस रैंक कर रहा है, ठीक है। देखो सेल्फ स्टडी रैंक कर रही है। अब सेल्फ स्टडी कोई एक मतलब पर्टिकुलर साइट है, ठीक है। यहाँ पर देखो N C R T help dot com ये रैंक कर रही है, ये भी एक ब्लॉग है, ठीक है। N C R T solution ये देखो रैंक कर रही है, ठीक है। Class note dot O R G ये रैंक कर रही है। तो ये सारी साइट्स हैं जो कि रैंक कर रही हैं और ये एक तरीके का ब्लॉग है, आप देख सकते हो सेल्फ स्टडी डॉट कॉम। अब सेल्फ स्टडी डॉट कॉम में देखो यहाँ पर पर्टिकुलर इस बंदे ने पूरी नोट्स दे रखे हैं। अब इसने फ्री नोट्स दे दिए हैं। कुछ लोग क्या करते हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के नोट्स जो होते हैं, जैसे मान लो आपने ये नोट्स तो दे दिया, लेकिन आपने क्या किया कि एग्ज़ाम के टाइम पे एक ऐसी नोट्स बनाई जो कि एक ऐसे बेस्ट फॉर्मूले हो गए हैं, या फिर ये कह लो कि कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं हर साल, ओके, या फिर कुछ ऐसे सम्स, कुछ ऐसे मैथ के क्वेश्चंस जो कि नॉर्मली सॉल्व नहीं किए जा सकते, उनके आपने नोट्स बनाई और फ्लैश करवा दिया अपनी स्क्रीन पे। जैसे यहाँ पर एडसेंस से अर्निंग कर रहे हो, कोई यूज़र आपको देख रहा है, जैसे अब यहाँ पर मैं केमिस्ट्री के सारे टॉपिक देख रहा हूँ और मुझे थर्मोडायनेमिक्स में मान लो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, थर्मोडायनेमिक्स ऐसे भी बहुत हार्ड सब्जेक्ट है, ओके, तो थर्मोडायनेमिक्स में मान लो बहुत सी चीज़ें, अब ये इलेवेंथ में है तो इतना तो थर्मोडायनेमिक्स में नहीं होगा, लेकिन मैं बीटेक में था, मेरे में भी ये सब्जेक्ट था, ठीक है, मैकेनिकल का ये सबसे कोर सब्जेक्ट होता है। तो अब यहाँ पर देखो ये इन्होंने थर्मोडायनेमिक्स में ये सब चीज़ें बताई, ये सब बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं जिसका कोई मतलब नॉर्मली सॉल्व हो जाएंगे सब चीज़ें। तो अब इस नोट्स में मान लो थर्मोडायनेमिक्स में मान लो कोई हार्ड चीज़ है, अब थर्मोडायनेमिक्स में कोई एक ऐसा टॉपिक है, जैसे वेंचुरी मीटर भी आता ही है थर्मोडायनेमिक्स में, तो वो कोई टॉपिक है या फिर उसकी थ्योरी है या फिर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, तो वो अगर आप फ्लैश कर दोगे कि मेरे पास ये क्वेश्चन है, इस ई बुक का प्राइस पचास रुपये है, अगर आप लोग इसका सॉल्यूशन चाहते हो या फिर ये ई बुक चाहते हो तो आप डाउनलोड करो और पे करो, तो लोग क्या करेंगे, पे करके डाउनलोड करेंगे, इससे आप यहाँ पर अर्निंग कर सकोगे, ठीक है। और ये एक पर्टिकुलर एक ब्लॉग है, आप देख सकते हो उस बंदे ने पूरा मेंटेन कर रखा है सारी साइट्स, मतलब सारे particular exam, C B S E, J E E, NEET, GATE, blog, ठीक है, सब चीज़ें इसने मेंटेन कर रखा है। इसी तरह एक ये और साइट है, ठीक है, तो N C R T help, अब इसने ही एन सी आर टी के सभी नोट्स को क्वेश्चन पेपर वेपर, मतलब इसने पूरा एक वो बना रखा है, लोगों को यहाँ पर इसको पूरा सॉल्यूशन देता है, ठीक है। इसी तरह ये भी है। तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलर क्लास देखो six seven eight nine tenth eleven twelve paper, अब इस तरह इन्होंने ब्लॉग बना लिया और यहाँ से ये अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, ओके। और इनको ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं हो रही है, क्यों? क्योंकि इन्होंने पर्टिकुलर हर टॉपिक का एक अलग अलग ई बुक बना दिया या फिर उसकी पीडीएफ फाइल बना दी जिसे यूज़र इजीली डाउनलोड कर लेगा। या फिर कुछ लोग ब्लॉग लिख के भी रखते हैं जिस ब्लॉग में आप लोग पर्टिकुलर चीज़ें पढ़ सकते हो। फिर साथ में वहाँ पर जब आपकी फ्लैश ई बुक होगी तो लोग उसको डाउनलोड भी कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि आज के टाइम पे लोग ऑनलाइन पैसे इन्वेस्ट करते हैं और ख़ासकर स्टूडेंट जिनको ऐसी ऐसी चीज़ें चाहिए होती हैं जिससे वो अपने मार्क्स को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकें। ओके, तो अगर आप इस ई बुक या फिर ये कह लो इस micro niche blog topic पे काम करना चाहते हो तो कर सकते हो, सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा आपके लिए। ओके, तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।